और दोस्तों मेरा जो मुंह है वो ये सो हो रही। और दोस्तों बाहर मुझे कुछ गतिविधि पता चली है, इधर तो सब ठीक है। और इधर ही आप देख सकते हैं बब्बू भाई का कटड़ा अब जो है इन्होंने ये हल्का हल्का लगाना शुरू कर दिया है और बहुत ही बढ़िया। दोस्तों बब्बू भाई इसे ले नहीं रहे थे, लेकिन ये हमारे पे जैसे इसके फोटोग्राफ आए तो हमने कहा भाई तुरंत लो इसे। तो दोस्तों क्योंकि हर किसी की अपनी एक समझ होती है और इसमें <laughs> राम राम जी, राम राम जी। तो दोस्तों इनके पास में एक पहले इसी तरह का चार दांत कटड़ा ढडरे गांव से आया था। दोस्तों उस चार दांत कटड़े ने ऐसी गंगा जी नहाई थी, ऐसी गंगा जी नहाई थी, और वो जब से इनके पास में आया था और जब से बिका वो दौड़ता ही रहा कटा लगातार, मतलब कभी डंडी फटक की जरूरत नहीं पड़ी। इन्होंने कभी अपने मजे के लिए लगा दी हो एक दो घंटे उसके, लेकिन दोस्तों ये भी कटड़ा बिल्कुल टिकाऊ ही आया था, बिल्कुल मतलब कोई कटिंग वटिंग वगैरह कुछ नहीं हो रहा था इसका। और इन्होंने बब्बू भाई ने इसे तैयार कर लिया अब धीरे धीरे, और अब ये इसे लेकर चलेंगे। ये इसे हल्का हल्का सा, अभी खैर मेरी तो अनुमति है नहीं बैठने की फिरक पे, क्योंकि अभी ये चाचा और ये बब्बू भाई इसे हल्का हल्का लगा रहे हैं, रास्ते दिखा रहे हैं अपने आसपास के, क्योंकि ये इसे जब भी लेकर निकलते हैं एक दो किलोमीटर बढ़ाते हैं हर बार। तो इसी तरह से ये कटड़ा फिरक में जुड़ के चलेगा। फिर आपको दिखाता हूँ। चलो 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 दोस्तों ये <laughs> इन्होंने ट्रेंड कर दिया है, क्योंकि आवाज़ जो है मेरी भी आवाज़ को ये बराबर मान रहा है और बहुत ही बढ़िया ये मुंह उठा रहा है। और अब ये तैनात हो लिए हैं, अब इसे लेके चलेंगे। <laughs> कोई दिक्कत नहीं। हमारे यहाँ इस तरह के कटड़े ज़्यादा पसंद करते हैं, जो कि लंबी बेल के और सींग इस तरह के रहते हैं इनके।
दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लाइक करें, शेयर करें, धन्यवाद। जुड़े रहिए, सब्सक्राइब भी करते रहिए। आगे आपको दिखाता हूँ जल्दी इसे चलते हुए, दौड़ते हुए। और दोस्तों, मेरा जो मुंह है वो ये सो हो रही।